हेलो फ्रेंड्स, यदि किसी कपल का ब्लड ग्रुप ओ है, अर्थात पति और पत्नी दोनों का ब्लड ग्रुप ओ है, तो इसकी संतान का संभावित ब्लड ग्रुप क्या होगा, इस वीडियो में हम जानेंगे। माता पिता से बच्चों का ब्लड ग्रुप को जानना एक तरह से आप इसको डीएनए टेस्ट भी मान सकते हैं, क्योंकि कई बार केवल ब्लड ग्रुप के माध्यम से संतान के ब्लड ग्रुप को माता पिता के ब्लड ग्रुप से मैच करके यह पता लगाया जा सकता है कि इस ब्लड ग्रुप की संतान इस ब्लड ग्रुप के माता पिता से संभव है या नहीं। हर ग्रुप के साथ यह संभव नहीं है, लेकिन ब्लड ग्रुप के माध्यम से संतान के ब्लड ग्रुप को मैच कराने का विकल्प हमारे पास उपलब्ध है। तो इस बार हम ब्लड ग्रुप ओ की दंपति से किस ग्रुप के बच्चों का जन्म हो सकता है, आइए जानते हैं। जब हम ब्लड ग्रुप की बात करते हैं तो वह फिनोटाइप होता है और इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। जबकि एक बच्चे के ब्लड ग्रुप का निर्धारण माता-पिता के ब्लड के जीन से होता है, इसलिए ओ ब्लड ग्रुप के जीनोटाइप को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। जब इसका जीन विनिमय होगा तो बनने वाली जीन की संरचना कुछ इस प्रकार से बन सकती है और इस जीनी संरचना के बच्चे के संभावित ब्लड ग्रुप इस प्रकार से हो सकते हैं। तो इस प्रकार से हम इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि एक ओ ब्लड ग्रुप के माता-पिता से जन्म लेने वाले बच्चे का संभावित ब्लड ग्रुप भी ओ ही होगा, अन्य ग्रुप की संभावना नहीं बनती है। और यदि संतान का ब्लड ग्रुप अन्य है तो निश्चित रूप से वह ओ ग्रुप की संतान नहीं है। आप इस निष्कर्ष पर भी मत पहुंच जाना कि समान ब्लड ग्रुप के माता-पिता की संतान भी उसी ग्रुप की होगी, यह हर बार एक होगी जरूरी नहीं। इसके लिए आपको उस ब्लड ग्रुप के संभावित संतान के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए। और अब चलते हैं ओ ब्लड के टाइप पर। यदि माता-पिता दोनों आर एच पॉजिटिव है तो बच्चा भी आर एच पॉजिटिव होगा। यदि दोनों आर एच नेगेटिव है तो बच्चा भी आर एच नेगेटिव होगा। जबकि दोनों में से कोई एक आर एच पॉजिटिव या आर एच नेगेटिव है तो बच्चा भी आर एच पॉजिटिव या आर एच नेगेटिव कुछ भी हो सकता है। थैंक यू.